हेलो साथियों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel STUDY CAFE पे। तो दोस्तों चलिए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है। आज का टॉपिक है सब्जेक्ट जो है हिंदी है, विषय हिंदी से है और इसका जो एक सब टॉपिक है मतलब वो है तत्सम एंड तद्भव। तो चलिए देखते हैं कि तत्सम एंड तद्भव क्या होता है और इसको पहचाने कैसे हैं कि कौन सा तद्भव है कौन सा तत्सम है। तो दोस्तों जो ये तद्भव और तत्सम है इसकी ये कैसे शुरुआत हुआ, ये किसके प्रकार हैं, तो चलिए देखते हैं। आज के बाद आपको तत्सम और तद्भव के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आज यहाँ से सीख के जाएंगे आप। तो दोस्तों पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं कि कैसे होता है, एंड तक देखिए आपको पूरा पूरा समझ में आएगा। तो तत्सम, तत्सम शब्द है ना, तत्सम से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है उसके समान या ज्यों का त्यों। ये दोस्तों पहले सबसे पहले बता दो कि ये शब्द भेद है। शब्द भेद यानी एक या एक से अधिक अक्षरों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को शब्द कहते हैं। जो एक या एक से अधिक अक्षरों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को शब्द कहते हैं। जैसे हाँ, ना, जब, तब, कसक, मशक, जगमग, डगमग आदि प्रकार के ऐसे शब्द हैं। तो जो हिंदी के शब्दों का वर्गीकरण जो है ना वो चार प्रकार का होता है। उत्पत्ति का स्रोत से, विपत्ति के रूप में, या फिर रूप, या फिर अर्थ के रूप में। जैसे पहला उत्पत्ति, दूसरा विपत्ति, तीसरा रूप, चौथा जो है वो अर्थ के प्रकार में होता है। तो आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो उसका जो उत्पत्ति के आधार पे, ये जो शब्द है ये उत्पत्ति के आधार पे है। तो पहला देखते हैं तत्सम। तत् प्लस सम से मिलकर बना, जिसका अर्थ है उसके समान या ज्यों का त्यों। अर्थात जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में आए हैं और वो ज्यों का त्यों प्रयुक्त होते हैं उसे हम तत्सम शब्द कहते हैं। क्या है दोस्तों, तत्सम शब्द उसके समान अर्थात संस्कृत के समान। हिंदी के अनेक शब्द जो है ना संस्कृत से सीधे आए हैं, सीधे आए हैं और आज भी हम उसे उसी रूप में प्रयोग किए जा रहे हैं। तो संस्कृत के ऐसे शब्द जिसे हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। अगर उदाहरण देखा जाए, अग्नि, वायु, माता, पिता, प्रकाश, पत्र, सूर्य आदि ऐसे शब्द हैं। और तद्भव क्या होता है? तत् प्लस भव का अर्थ होता है उससे होना, अर्थात संस्कृत के शब्दों से विकृत होकर, परिवर्तित होकर बने शब्द। तत् प्लस भव, क्या बोला? तत् प्लस भव शब्द का अर्थ है उससे होना, अर्थात संस्कृत शब्दों से परिवर्तित होकर बने शब्द।
हिंदी में अनेक शब्द ऐसे हैं जो निकले तो संस्कृत से ही हैं, पर प्राकृतिक अपभ्रंश पुरानी हिंदी से गुजरने के कारण बहुत बदल गए हैं। जो है तो कौन से शब्द हैं दोस्तों? हिंदी में अनेक शब्द जो निकले कहाँ से हैं? संस्कृत से ही निकले हैं, पर प्राकृतिक अपभ्रंश और पुरानी हिंदी से गुजरने के कारण बहुत बदल गए हैं। संस्कृत में जो शब्द प्राकृतिक अपभ्रंश पुरानी हिंदी आज से गुजरने के कारण आज परिवर्तित रूप में मिलते हैं। जैसे अभी बता दें, तद्भव वो वो जो है ना परिवर्तित रूप में जो मिलते हैं उसको ही तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे बता दें उज्ज्वल, एक सेकंड लिख के दिखाता हूँ आपको, खाली जगह कहाँ है, हम्म, एक वन सेकेंड। जैसे अभी उज्ज्वल लिखा मैंने, उज्ज्वल कैसे लिखते हैं? उज्ज उज्ज्वल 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 का उज्जवल हो गया, उज्जवल, ये प्राकृतिक है, प्राकृत से है। और जो हिंदी में बन के आया है वो हिंदी शब्द में उसका उपयोग किया जाता है उजाला या उजाला, उजाला शब्द का होता है। ऐसे ही जैसे कपूर, कपूर, फिर आया क्या, बदलते बदलते कपूर हो गया। जैसे संध्या, फिर आया संझा, फिर आया सांझ, हिंदी शब्द हो गया सांझ। फिर संस्कृत में शब्द हस्त, मतलब हाथ को हस्त बोलते हैं संस्कृत में, तो वो हथ, हथ हो गया, हथ। फिर आया हिंदी में जब अब प्रयोग किया जा रहा है वो हाथ, हाथ के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। तो दोस्तों तत्सम और तद्भव में मुझे लगता है आप लोगों को क्लियर हो गया है। तत्सम वह है जो तत्सम उसके समान, और तद्भव शब्द है उससे होना। तो तत्सम जो है वो हिंदी के अनेक शब्द संस्कृत से सीधे आए हैं, लेकिन जो तद्भव है वो परिवर्तित होकर बने हैं। आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। सबसे पहले जान लीजिए कि तत्सम जो शब्द है ना वो संस्कृत से सीधे आ गए हैं, सीधे निकल कर आए हैं, लेकिन तद्भव जो है उसमें परिवर्तित होकर आए हैं। जो जो तद्भव शब्द है वो परिवर्तित होकर निकले हैं। हिंदी में अनेक शब्द ऐसे हैं जो निकले तो संस्कृत से ही हैं, पर प्राकृतिक अपभ्रंश और पुरानी हिंदी से गुजरने के कारण बदल गए हैं। मतलब काफ़ी लॉन्ग ट्रेवल। अभी जैसे आप बोलते हैं कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हम अपने से ही बदल देते हैं। अभी कपूर, कर्पूर, कर्पूर अभी बोलते हैं कर्पूर, कोई आपने कर्पूर गौरम करुणावतारम, तो उसमें कर्पूर का इस्तेमाल किया, मतलब वो संस्कृत शब्द। तो अभी जो हिंदी में वो कपूर बोलते हैं, हिंदी शब्द में वो तो आया तो संस्कृत से ही है, लेकिन समय के साथ उसमें बदलाव हो गया तो उसको कपूर कहने लगे। तो अभी जैसे हस्त, हाँ हस्त बोलते थे, फिर हथ, फिर हाथ हो गया। तो ऐसे ही ये हिंदी के शब्द बने हैं, तो इसको जो बोलते हैं तद्भव शब्द कहते हैं। तो I hope ये समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए देखते हैं जो कुछ प्रश्न हैं, देखते हैं आपको समझ में आते हैं कि नहीं। मैंने कोशिश तो की आपको समझाने की। संस्कृत के ऐसे शब्द जिसे हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं, वो शब्द क्या कहलाते हैं? तद्भव, विदेशज, देशज या तत्सम। तो दोस्तों जो ज्यों का त्यों प्रयोग होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। अभी बताया ना संस्कृत में जो उसके समान, यानी हिंदी शब्द के संस्कृत शब्द जो आए हैं ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उसको हम तत्सम शब्द कहलाते हैं। वो जैसे अग्नि हो गया, वायु हो गया, माता पिता, ये सब तत्सम शब्द हैं। कभी भी एग्जाम में पूछे तो कंफ्यूज नहीं होना है, हमेशा उसके समान ही ध्यान में रखना है। तत्सम, सम मतलब उसके समान, भव, भव मतलब उससे होना, तत्भव। तो इसमें कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। अगर तो चलिए देखते हैं इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो तत्सम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं। और जो तत्सम है, सॉरी तद्भव जो है वो हम संस्कृत से शब्द निकले तो संस्कृत से हैं, लेकिन वो परिवर्तित हो गए तो उसको तद्भव कहते हैं। तो चलिए आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट पे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तद्भव शब्द किस प्रकार का शब्द भेद है? जो तद्भव शब्द किस प्रकार का शब्द है, अभी बताया दोस्तों। अभी ऑप्शन देखिए, अर्थ, प्रयोग, रचना या उत्पत्ति। तो ये जो शब्द है दोस्तों तद्भव शब्द है वो उत्पत्ति के आधार पे है, उत्पत्ति के आधार पे शब्द है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था, अभी अभी एक्सप्लेन किया था इसको। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। अगला प्रश्न है उज्ज्वल। उज्ज्वल का भी अभी भी एक्सप्लेन किया। उज्ज्वल का सही तद्भव शब्द जो है, उज्ज्वल का सही तद्भव शब्द, तो तद्भव शब्द उज्ज्वल का उजला जो है, तद्भव का उज्ज्वल का सही तद्भव शब्द जो है उजला होता है। तो दोस्तों इसमें एक और चीज़ बतानी है कि तत्सम और तद्भव शब्द को याद करने का जो ट्रिक है वो बताता हूँ कि इनको पहचाने कैसे। एक जब कभी भी आता है कोई शब्द आता है तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि तो इसमें इसका जो ट्रिक है बताता हूँ। एक ऐसा अक्षर जिसमें संयुक्ताक्षर जैसे छ, छ, त्र या ज्ञ या फिर श, जब ऐसे शब्द जो प्रयोग होते हैं तो वो तत्सम शब्द माने जाते हैं। वैसे शब्द जो होते हैं जिसमें छ, त्र, ज्ञ, श अगर प्रयोग हो, इनका प्रयोग हो तो वो तत्सम शब्द माने जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के रूप में आम्र, आम्र ये तत्सम शब्द है। अच्छी, अच्छी मतलब आंख जो होता है, अच्छी, परीक्षा, परीक्षा, क्षीर, अश्रु। आगे ऐसे प्रश्नों में ये सब देखेंगे आप, ऐसे शब्द जब होते हैं तो वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। ऐसे ज़्यादातर तत्सम शब्द होते हैं वो लोग। ये एक ट्रिक है याद करने का। और ये री अगर आ गया, सपोज री आ गया, किसी शब्द में री का प्रयोग करके अगर बनाया गया है शब्द, तो वो शब्द जो है वो तत्सम होता है। वैसे शब्द भी तत्सम होता है। जैसे कृषि हो गया, कृषि, कृषि हो गया, कृपा हो गया, या फिर अमृत हो गया, ये ऐसे शब्द जो होते हैं वो तत्सम शब्द होते हैं। और जो तद्भव शब्द होते हैं वो अनुनासिक से बना हुआ शब्द जो है तद्भव होता है। जैसे गंवार, गंवार शब्द जैसे हो गया, ये तद्भव होता है। आँख, आँख, चांद, मुंह, मुंह, गेहूं, ऐसे शब्द जो होते हैं वो तद्भव शब्द कहलाते हैं। तो ये ट्रिक आपको याद रखना है। और जैसे एक और बता देता हूँ, अगर जैसे अंग आ गया, अंग या ड़, ड़, ये शब्द भी क्या होते हैं, तद्भव शब्द होते हैं। जैसे बता दूँ घोड़ा, ड़ आ गया ना, ड़, अंगा नहीं है, ड़, ये ड डल गया, नीचे लगा दिया ड, ड़, स्पीड ब्रेकर आ गया उसके नीचे तो ड़, ड़ खड़ा गया। और ड़, ऐसे शब्द जो होते हैं ना वो घोड़ा, करोड़ जैसे, घड़ी, ये सब किसमें आते हैं, तद्भव शब्द में आते हैं। तो ये आपको याद रखना है। ये काफ़ी आपको पहचानने में, तद्भव और तत्सम को पहचानने में काफ़ी मदद करेगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से तत्सम शब्द है। निम्न में से कौन सा तत्सम शब्द है? तत्सम शब्द भूलना नहीं दोस्तों, तत्सम शब्द वह शब्द है, तत्सम मतलब ज्यों का त्यों, जो संस्कृत से ज्यों का त्यों इस्तेमाल लिए जाते हैं हिंदी में। तो हिंदी के अनेक शब्द जो संस्कृत से सीधे आए हैं वो, तो इसमें से बताइए कि ज्यों का त्यों जो इस्तेमाल में लिया जाता है वो तत्सम शब्द होते हैं। ये डेफिनेशन आपको याद रखना है, नहीं अगर आप भूल गए तो काफ़ी कन्फ्यूजन होगा एग्जाम में। तो इसमें देखिए आँख, आँख जो ये आच्छी बोलते हैं, तो इसमें जो तत्सम शब्द है और ये तो दोनों रॉन्ग है। Option D is the correct answer. जो आँख का आँख का जो तत्सम है, आँख का वो अच्छी होता है, तत्सम अख, और आँख होता है जो वो तद्भव होता है। तद्भव शब्द जो आँख है वो तद्भव शब्द होता है। तो इसको आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अग्नि का तद्भव शब्द क्या है? जो अग्नि का तद्भव शब्द क्या है? तो दोस्तों जो रोशनी और प्रकाश है ये तो समानार्थी शब्द है आग के, समानार्थी शब्द, और जो आग है ये है तद्भव शब्द है आग का। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। काफ़ी आसान प्रश्न है। छठा क्वेश्चन है, घोड़ा का तत्सम शब्द क्या है? घोड़ा तत्सम का शब्द क्या है? जो घोड़ा होता है उसका तत्सम शब्द आपको बताना है। ऑप्शन घोटक ए, बी जो है सांड, या सी लिप लिबी, या फिर डी घोड़ी। जो दोस्तों डी ऑप्शन है ये तो घोड़ा का घोड़ी मतलब स्त्रीलिंग हो गया, स्त्रीलिंग ये है, और सांड तो अलग ही प्रजाति हो गया, तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन होने की ज़रूरत ही नहीं है। घोटक जो है, घोड़ा का जो होता है घोटक होता है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी जल्दी फटाफट सॉल्व कर लेते हैं। साखी, सखी एक तरह से साखी का तत्सम शब्द क्या होता है? साक्षी, शहादत, यातना या कष्ट। तो साखी का जो तत्सम शब्द होता है वो साक्षी होता है, साक्षी। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अष्ट का तद्भव शब्द क्या है? अष्ट जो है उसका तद्भव शब्द क्या होता है? अष्ट ऑप्शन ए, अस्सी ऑप्शन बी, अठारह ऑप्शन सी, या आठ ऑप्शन डी। तो इसमें से आपको बताना है कि आंसर कौन सा है। तो दोस्तों इसमें जो इसका आंसर जो है वो अष्ट मतलब आठ होता है, हिंदी में आठ बोलते हैं उसको। तो परिवर्तित होके आ गया है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। मुझे लग रहा है आप लोग भी, आप लोग भी आंसर कर रहे होंगे, तो कमेंट में आंसर करते रहिए, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर करते रहिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पक्ष का तद्भव शब्द क्या है? पक्ष का तद्भव पंक्षी, पखेरु, पंख या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन जो दोस्तों पखेरु और पंछी ये तो समानार्थी शब्द हो गए, इसके पर्यायवाची एक तरह से आप बोल सकते हैं पर्यायवाची शब्द। तो जो पंख है इसका सही जवाब है तद्भव शब्द पक्ष का जो पंख है वो सही जवाब है। Option C is the correct answer. तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
इक्षु का तद्भव शब्द क्या है? जो इक्षु है उसका तद्भव शब्द गन्ना होता है ऑप्शन ए, ईख ऑप्शन बी, ईख ऑप्शन सी या इक्षु ऑप्शन डी। तो आपको बताना है इसमें से, फटाफट करके बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर मैं ये बता देता हूँ दोस्तों, option C is the correct answer. ईख जो होता है, इक्षु का तद्भव ईख होता है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। काफ़ी आसान प्रश्न लग रहे होंगे अभी। पर्ण का तद्भव शब्द, पर्ण का तद्भव शब्द क्या है? ऑप्शन ए पत्र, ऑप्शन बी पर्ण, ऑप्शन सी पन्ना या ऑप्शन डी पत्रा। तो इसका जो तद्भव शब्द है वो है पत्र। पत्र is the correct answer, पत्र जो है वो सही जवाब है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। हस्त का तद्भव शब्द क्या है? हस्त का तद्भव शब्द बताना है आपको। हाथ ऑप्शन ए, हाथी ऑप्शन बी, हस्तिनी ऑप्शन सी, हथियार ऑप्शन डी। तो दोस्तों इसमें तो पता चल रहा है आपको कंफ्यूजन होगा, हस्त, हाथी और हाथ में कंफ्यूजन होगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। तो ये कंफ्यूजन भी दूर करते हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हाथ होता है तद्भव शब्द। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। लवण, लवण का तद्भव शब्द क्या है? लवण का तद्भव शब्द क्या है? ऑप्शन ए नोन, ऑप्शन बी नमक, ऑप्शन सी लवंग या ऑप्शन डी क्षार। तो इसमें से आपको बताना है कि इसका सही जवाब। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों option A is the correct answer. लवण को तद्भव शब्द जो है वो नोन है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। घोटक, घोटक का शब्द क्या है? तद्भव शब्द बताना है आपको इसमें, इस प्रश्न में आपको तद्भव शब्द बताना है। तो देखते हैं कि अगर आपको समझ में आएगा तो आप बता लेंगे। इसमें ऑप्शन ए है गधा, ऑप्शन बी घोड़ा या ऑप्शन सी घड़ा या इनमें से कोई नहीं। अभी पिछले ही प्रश्न में एक और ऐसा सेम प्रश्न आया तो उसमें पूछा था घोड़ा का तत्सम शब्द क्या है, तो उसमें आपने बताया था कि घोड़ घोटक होता है। तो इसमें उल्ट उसका उल्टा पूछ लिया है, ऑप्शन में दे दिया है, उल्ट प्रश्न में कुछ पूछा है ऑप्शन में दे दिया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो घोड़ा, गधा तो होगा नहीं, घड़ा भी अलग ही दिख रहा है। तो option B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तत्सम शब्द नहीं है, तत्सम शब्द इसमें कौन से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? अभी आपको ये बताना है, इसमें से एक आंसर जो है, एक जो ऑप्शन है वो तत्सम शब्द नहीं है। कोढ़, चच, चूर्ण या चंचल, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा तत्सम शब्द नहीं है। ऑप्शन ए कोढ़, ऑप्शन बी चच या ऑप्शन सी चूर्ण या फिर ऑप्शन डी चंचल। तो ये दोस्तों कोढ़ जो है वो तत्सम शब्द है, चच वो भी तत्सम शब्द है। चूर्ण वो भी है तत्सम शब्द, लेकिन जो चंचल है वो तद्भव शब्द है। तो चंचल जो है वो तद्भव शब्द है, तो आपको याद रखना है तद्भव शब्द। हम्म, तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है, सही जवाब जो है वो ऑप्शन डी है। क्षीर का तद्भव शब्द क्या होता है? दोस्तों आप लोग क्षीर कभी खाए? क्षीर अभी क्षीर खाया जाता है या पिया जाता है, ये पहले बताइए। क्षीर जो है वो तद्भव शब्द क्या है? क्षीर शब्द का जो तद्भव शब्द क्या होता है? Option A kheer, option B नीर, ऑप्शन सी जलज या ऑप्शन डी दह। तो जो इसमें का क्षीर का जो है दोस्तों वो खीर होता है, खीर, इसलिए मैंने पूछा खाया जाता है या पिया जाता है। तो ये भी आज भी कंफ्यूजन में है कि खाया जाता है कि पिया जाता है, क्योंकि कुछ लोग खीर पीते हैं, कुछ लोग खाते हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, हम अगले प्रश्न पे चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न में। अज्ञान का तद्भव शब्द क्या होता है? अज्ञान जो है उसका तद्भव शब्द आपको बताना है। ऑप्शन ए अनजान, ऑप्शन बी अजान या ऑप्शन सी अनजाना या ऑप्शन डी अजाना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए बताता हूँ, इसका option B is the correct answer, अजान is the correct answer. तो चलिए दोस्तों, जो सही जवाब है उसका ऑप्शन बी है। नेक्स्ट पे चलते हैं। परिवार की तत्सम रूप क्या है? जो परिवार शब्द है उसका तत्सम रूप बताना है। परिवार का मतलब होता है परिवार। तो ऑप्शन ए परवा या ऑप्शन बी जो है परेवा, ऑप्शन थ्री जो है प्रतिपदा या ऑप्शन फोर पड़ियो। तो जो option three is the correct answer, प्रतिपदा। परिवार का जो तत्सम रूप है वो प्रतिपदा होता है। तो नेक्स्ट पे चलते हैं दोस्तों, सही जवाब इसका ऑप्शन थ्री है। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। कंघी का तत्सम शब्द क्या है? कंघी जो है उसका तत्सम शब्द आपको बताना है। कोठार, कपित्थ, कज्जल या कंकत। आपको ये बताना है कि कंघी का जो तत्सम शब्द है कोठार है या कपित्थ है, कज्जल या कंकत। कंकत। तो दोस्तों इसमें जो ना तो कोठार है, कपित्थ भी नहीं है, कज्जल भी नहीं है, कंकत भी नहीं है। इसमें जो ऑप्शन में एक गलत टाइप हो गया है, इसका जो कंघी का जो तत्सम शब्द है वो कंकत ही होता है, कंकत। ये इसका सही जवाब है। आप इसको नोट कर लीजिएगा। जो पीडीएफ मिलेगी आपको, Telegram चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, STUDY CAFE STUDY CAFE जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है, STUDY CAFE Telegram चैनल है, STUDY CAFE का जो लोगो है वो दिखेगा आपको, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा दोस्तों। तो इसका जो आंसर है वो कंकति, वहाँ पे अपडेटेड मिलेगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है उछा, उजला, उल्लू या ओष्ठ। तो दोस्तों इसमें से बताना है कि तत्सम शब्द, तो इसमें दोस्तों एक दिख रहा है मुझे ओष्ठ। ओष्ठ का मतलब होता है होंठ, होंठ जो होता है लिप्स जिसको बोलते हैं होंठ, ठ ठठेरा होंठ, ये होता है तत्सम शब्द। तो दोस्तों thank you so much यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और धन्यवाद आप सबका। और ऐसे ही STUDY CAFE में बने रहिए, तो ऐसे ही जो पोर्शन है आपका कंप्लीट हो जाएगा। जो भी आपका एग्जाम्स और प्रतियोगिता आने वाले हैं, काफ़ी मदद मिलेगा आपको। तो धन्यवाद फॉर वॉचिंग।